यहां पर देखो गैस मैंने खरीद लिया है आरसी महींद्रा थार बिल्कुल एक थार की तरह ही दिखाई देती है यह कार देखो दो कलर्स में मिल जाती है मैंने खरीदी है औरेंज कलर वाली कार चलोगा इस फटाफट से करते हैं इसके अन्बोक्सिंग और करके देखते हैं वें यह कार किससे चल पाती है let's go उपर वालगया गूट्स का क्यारी एरिया होता है हम लोग इसको हटा भी सकते हैं और लगा भी अगर आप यह कार ख रीद्ना चाहते हो तो इस वीडियो पर क्लिक करो यहां पर आपको एक बैक दिखाई देगा बैक पर जैसे ही क्लिक करोगे इसका बाइ लिंक आपको मिल जाएगा वहाँ से जाकर आप चाहे तो इसे खरीद भी सकते हो तो वही सबसे पहले ये देखो ये रहा इसका रिमोट है कितना जादा पतला रिमोट इन लोगों ने बना रखा है यहाँ पर देखो इसके उपर बहुत सारे बटन्स देखने को मिलता है फिलाल इसको अपन रखते हैं साइड में अभी निकाल लेते हैं अपनी Jeep को ओ माई गॉड बिल्कुल एक महिंद्रा की थार होती है बिल्कुल उसी तरह की दिखाई दे रही है उसी तरह का डिजाइन है और वही एकदम जबरदस कलर नजर आ रहा है यार मेरी तो जो फेवरेट कार है ना महिंद्रा थार है आपकी कौन सी सबसे ज़ादा फेवरेट कार है यार मुझे नीचे कमेट करके जरूर बता देना इसके साथ और क्या-क्या मिला यार कुछ है नहीं बॉक्स के अंदर कुछ चीजें मिली है जैसे कि इसके उपर चिपकाने के लिए कुछ स्टिकर्स वगेरा दिये गए है यहां पर जीप बोलकर लिखा है यार पर यह जीप की तरह तो दिखाई नहीं दे रही है इसकी जो बैटरी है यहीं पर लगी हुई होती है और भाई इन लोगों ने इसको चिपका रखा है वेल्क्रो से यह जो बैटरी है 500MH 7.4V की दी हुई है तो इसको अपन लगा देते हैं यहीं पर ही इसको बंद कर देते हैं और जाधा हाट प्लास्टिक से इन लोगों ने इसको बनाया है और देखो गाईस यह जो डोर्स है ना इस तरह से ओपन भी हो जाते हैं अंदर देखो यार सीट्स वगेरा नजर आ रही है स्टीरिंग नजर आ रही है और भाई बैक को देखने के लिए एक बैक मिर्रर भी यहाँ पे इन लोगों ने लगा रखा है साइड में देखो मिर्रर वगेरा दिये हैं और भाई यहाँ पर हैंडल वगेरा भी दे रखी हैं लोगोंने सामने एक एंटी कोलिशन बंपर यहाँ है लाइट्स है यहाँ पर देखो वाईस एक खतरना कवाला डिजाइन बनाया हैं लोगोंने और वाई wheels तो मेरे को काफी जादा soft लग रहे हैं पुरी तरीके से fully proportional RC कार है पुरी तरीके से 4x4 भी है यहाँ पर देखो सामने भी suspensions दिया है पीछे भी suspensions है उतने जादा दमदार मेरे को लगे नहीं नीचे पूरा area जो है plastic का बना हुआ है यह जो पार्ट है पुरी तरीके से अम लोग इस तरह से open भी कर सकते हैं अंदर देखो backs वगरा रखने के लिए दिया हुआ है एक extra wheel दिया हुआ है यह जो उपर वाला पार्ट है इसको भी चाहे तो हम लोग पुरी तरीके से अलग करके open top भी इसको बना दे सकते हैं यह देखो भाई मेरे पास एक और जीपसी है इसका नाम है D90 यह जो कार है ना भाई थोड़ी बहुत land rover की तरह ही दिखाई देती है बहुत जादा weight carry कर सकती है और off road में तो बड़ा ही कमाल से चल सकती है दोस्तों अगर आप चाते हो मैं इन दोनों की fight वाली वीडियो बनाओ या फिर versus वाली वीडियो बनाओ तो मुझे नीचे कमेंट में yes बोल कर टाइप कर देना मैं ज़रूर से इन दोनों की versus वाली वीडियो भी बना दूँ इस कार की और कुछ खास चीजे मैं आपको बताऊं तो देखो यार इसके अंदर बैटरी मैंने डाल दी है इसके अंदर भी बैटरी डाल दी है सामने के headlights बहुत जादा ब्राइट दें है जैसी आप इसकी steering turn करते हो देखो यार यहाँ पर इसके अंदर indicator भी जलने लगते है तो reverse जब हम ले रहे हैं तो देखो पीछे वाले light भी इसके अंदर काम कर रहे है तो यह चीज मेरे को इसकी काफी ज़्यादा सही लेगी यार देखो फूरी तरीके से 4x4 RC का रहे है तो चलो दोस्तों अभी अपने लोग चलते हैं बाहर फटा फट से करते हैं इसके testing देख रहा है इसके अंदर देखो वैस मैंने प्रेस कर दिया अभी यह जो का रहा है अपने हाँ पीछे लेगी मैं आप बिल्कुल भी इसका trigger प्रेस नहीं कर रहा हूँ आप चाहे तो इसको reverse में प्र जला सकते हैं और forward में प्र जला सकते हैं यह बटन दबाने पर इसकी steering जो है पूरी तरीके से left को turn हो जाती है नीचे का button दबाने पर यह जो steering है पूरी तरीके से right को भी turn हो जाती है यहाँ पर एक knob भी DIYS की speed control करने के लिए पर यह जो knob है इस remote के अंदर सहीं से काम नहीं करता है रिमोट की steering test भी करके देख लेते हैं steering एकदम मखन की तरह turn हो रही है द बनाई गई है अपनी थार भी ओफ रोड में ही चलने के लिए बनाई गई है दोरों के बीच में यहाँ पर मैं रेस करा के बता रहा हूं देखते हैं यहाँ पर रॉक रोलर इसको हरा पाती है कि नहीं मेरे को लगता है कि नहीं हरा पाईगी अपनी थार की speed बहुत जादा इसकी speed 15-20 km पर आवर है अपनी रॉक रोलर की speed 15 km पर आवर है तो भाई रॉक रोलर तो इसको बिल्कुल भी हराने ही पाईगी अपनी आर्टी थार अभी रॉक रोलर के साथ इसकी आमने समने वाली fight कराते हैं देखते हैं वाई कौन जीत पाता है तो दोनों की एकदम से ट गॉफ वार भी खरा के देखते हैं वापस से अपनी रॉक रोलर को हरा पाती है कि नहीं ये भी चेक कर लेंगे तो देखो गाईस यहाँ पर दोनों के will काफी speed से गूम रहे हैं दोनों जो यहाँ पर गटे बना चुके हैं दोनों को भी proper grip यहाँ पर नहीं मिल रही थी अब पर रॉक रोलर को बिल्कुल भी कोई भी चांस नहीं मिल रहा है grip जमानी के लिए अपनी RC थार जो है एकदम true off-roader कार है यहाँ पर देखो इतने धेर सारे पत्थर पड़े हैं इन पत्थरों पर से अपनी कार किस सरा से smooth तरीके से निकल रही है इसके suspensions भाई ठीक ठाक से ह काम कर लेते हैं off-road में चलने के मामले में इसके सामने अगर कोई बड़ा पत्थर भी आ जाए ना भाई इसको फान कर इस तरह से निकल जाती है अपनी RC थार अभी अपनी थार के सामने 60 degree की climbing है साथ में यहाँ पर देखो बड़े बड़े पत्थर भी पड़े हैं देखते ह तो rock crawler यहाँ पर आकर पत्थ चुके है थोड़ा सा पीछे लेकर अभी आगे चलाते हैं देखो वाई अपनी rock crawler यहाँ पर काफी easy तरीके से climb कर चुके है क्यूंकि इसके suspension जो है थोड़े से hard दिये हुए है दोस्तों अभी अपन इसके अंदर battery अप्ग्रेड कर लेते हैं तो यहाँ पर देखो इतना जादा weight भी अपनी जो आर्जी थार है ना carry कर सकती है यह जो cars होती है न यार बहुत जादा weight carry कराने के लिए ही बनाई जाती है मेरे पास पता ही होगा आपको बहुत सारी इस तरह की cars है इसके उपर और weight डाल दिया है मैंने नीचे की तरह अपन जो car है ना भाई लेके जाज़के इसके उपर में और दो डिब्बे भी रख दूना गज़ तो भी यह weight carry कर सकती है दोस्कों चलो भी इसका range trace भी करके देख लेते हैं इसके साथ हमें 2.4 GHz का remote मिलता है बहुत दूर तक अपनी car जो है जा चुकी है तकरीपन इसकी range जो है 70 से 80 मीटर दूर तक चला सकते हैं हम लोग यार मैंने तो बिल्कुल भी ने expect किया था कि अपनी car जो इतनी दूर तक चली जाएगी जहां तक बात करूँ मैं इसको गड़ों में चलानी की गड़ों में तो भाई अपनी car एकदम मस्त तरीके से चलती है सामने एक बहुत से चल सकती है ओन रोड में भी बिल्कुल सेम स्पीड से चल सकती है 15-20 km पर आवर इसकी स्पीड दी गई है इसकी बैटरी भी बड़ी कमाल की चलती है दोस्तों आप मुझे नीचे कमेंट करके बता हो आपको ये कार कैसी लेगी तो चले दोस्तों अभी मैं दे देता हूँ शाउट आउट शाउट अब सबसे पहला नाम आज आता है राशन कुमार जिगनेश विरेंदर उतकर्ष साई रिशीत मकसूद अहमद गगन जिवेश राज फाईस थैंक्यू दोस्तों इतने अचे कमेंट करने के लिए और दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो